जैस्री कृष्णा आज हम स्रीमत बागवत किता के अध्याय चार पर चर्चा करेंगे अध्याय चार का नाम है ग्यानकर्म सन्यासी योग इस अध्याय में 42 लोग है और हम इस अध्याय की सिक्षा और सीख संदेश पर चर्चा करेंगे इस आध्याय में बगवान स्री केर्शे नर्जुन से कहते हैं मैंने इस अविनासी योग का उपदेश सज से पहले विवस्वान सुर्य देव को फिर सुर्य देव ने मनु को और मनु ने अपने पूत्र एक स्वाकू को बताया अर्थात यह एक परंपरा है जो पेडी-दर-पेडी अस्तांतरित किये जा रही है यह ग्यान हर काल में उपयोगी और सत्के रहता है इस परकार इस योग का ग्यान राजा और रिश्यों ने परंपरा से प्रापित किया समय के साथ इस मान योग का ग्यान कमजोर हो गया यह योग जो आज मैंने तुम्हें बताया है वै केवल एक साधरन जानकारी नहीं है बल्कि एक गहरा और प्राचीन योग है तुम मेरे भगतों सखा भी हो इसलिए यह रहसे तुमारे लिए विशेश है इस ग्यान को समझना और अपनाना केवल उन लोगों के लिए संभव है जो सच्चे बागत है जिनोंने किर्शन से सच्चा संबन स्थापित किया है इस रहसे का ग्यान पाने के लिए मितरता और बगती का विशेश स्थान है आगे अरजुन कहते हैं कि बगवान आपके जनम तो अनन्त है और विवस्वान का जनम भी एक पूनर जनम है फिर मैं कैसे जान सकता हूँ कि आपने पहले यह योग सूरिय से कहा था अरजुन यह चाह रहे हैं कि उन्हें यह समझा जाए कि केर्शन का ग्यान प्राचिन है और वे इस अंसार में समय समय पर परकट होते गए अरजुन मेरे अन गिनत जनम भी चुके हैं और तुम्हारे भी कई जनम हो चुके हैं लेकिन मैं सभी जनमों को जानदाउं परंदु तुम नहीं जानते अर्थात केर्शन अरजुन को समझाते हुए कह रहे हैं स्री केर्शन सरवग्य हैं उन्होंने कई जनम लिए हैं जिसका ग्यान केवल उने ही है आरजुन जैसे मनुष्य अपने पूरो जन्मों को नहीं जान पाते स्री केर्षन आरजुन को अपने दिव्य सावाओ के बारे में बता रहे हैं कि मैं ए जन्मा हूँ मेरी आत्मा अविनासी और मैं सभी जीओ का इस वर हो फिर भी मैं अपनी परकरती के अधिनों कर अपनी योगमाया से संसार में आउतरीत होता है अर्था तो ये जन्म और मेर्थू के चकर से परे हैं वे जहन आप और क्यो आउतार लेते हैं और एधर्म यानि अन्याय और पाप बढ़ता है तब मैं संसार में अवतरीत होता हूँ साधो की रक्ष्या और दुष्टो के विनास और धर्म की स्थाफना के लिए मैं यूग-यूग में अवतरीत होता हूँ अर्ता जब जो संसार में ऐस संतुलन होता है तब तब मैं अवतार लेकर संतुलन करूँगा जो व्यक्ति उन्हें सत्यता से जानता है दे को त्याकर पुनर जनम को प्राप्त नहीं करता बलकि मेरे पास आता है केवल बगवान के दिवे सवरूप को समझने से ही इंसान जन मेर्तु के चकर से मुक्त हो सकता है इश्वर की सर्ण में जाकर मन सूथ करके और अज्यान से उपर उठ करियें अपने जीवन का पर्मलक्षय प्राप्त कर सकते हैं अर्थात मेर्स सभी जिवों के पर्ति उनके समर्पन के अनुशार ही पर्ति किरिया करते हैं अगर कोई व्यक्ति बगवान की सर्ण में बहुतिक सुख समपत्ति की कामना लेकर आता है हर व्यक्ति अपने विश्वास और समर्पन के अनुसार ही इस्वर से फल प्राप्त कर सकता है इस्वर व्यक्ति की भावनाव और नियत को समझते हैं और उसी के अनुसार उसे परिनाम देते हैं जो लोग कर्मों की सफलता चाते हैं वे देवताओं की फूजा करते हैं क्योंकि इस मानों लोग में कर्म द्वारा कर्मों के द्वारा प्राप्त होने वाले सिगर ही मिलती है जो लोग बोतिक सुक संपत्ति और चल्दी फल की इच्छा रखते हैं पेवे इन देवताओं की पूजा करते हैं क्योंकि वे जानते हैं कि इन देवताओं की पूजा करने से उन्हें अपने कर्मों का फल चल्दी से प्राप्त हो सकता है बगवान स्रीकेशन कहते हैं मैंने इस स्रिष्टी की विवस्ता को बनाया लेकिन विश्वयम इसमें किसी परकार का करता नहीं है यह स्रिष्टी का सवबाविक नियम है जो अपने आप चलता रहता है यानि परतेक व्यक्ती के गुण और उसके द्वारा किये गए कारिये कर्म के अनुसार समाज में उनका स्थान विर्दारित करते हैं आगे स्रीकेशन जी कहते हैं कर्म मुझ में लिप्त नहीं करते मुझे कर्म के फलों की कोई इच्छा नहीं है जो व्यक्ति सच को समझता है वे कर्म करते हुए भी उनमें बंदता नहीं है अर्थात व्यक्ति भी बिना फल की इच्छा से कर्म करता है और अपने कर्तवे का पालन करता है तब वे भी कर्मों के बंदन से मुक्त हो जाता है इस ग्यान को जानकर प्राचिन काल में भी मुक्ती चाने वाले लोगों ने अपने कर्तवयों का पालन किया हते तुम भी उसी परकार अपने कर्तवयों का पालन करो जैसा उन्होंने किया था यह ग्यान जो उन्होंने परदान किया कोई नया नहीं है पहले जो लोग मोक्स की इचा रखते थे उन्हों ने इसी ग्यान के नुसार अपने कर्मों का पालन किया है स्री केंजन अरजुन को कहते हैं कि उसे अपने करते विए कालन करना जीवन में केवल कर्म करना ही महतो पूर नहीं बलकि यह भी जानना जरूरी है कि कौन ऐन coalition सा कर्म और कर्म legislators समझना ही सच्ची बुद्रीमानी यह चछा कर्म यूगीków कि अपने सभी कार्यों को स्वार इच्छाओं और कांक्षाओं से मख्तों करता है वही सच्छे ग्यान को प्राफ्ट कर चुका होता है उसके कर्म ग्यान की अगनी में जलकर सुद हो जाते हैं कर्म बंदन से मुखत जाता है मनुष्य कर्म करते वे संसार के बंदनों से मुखत रह सकता है आगे श्रीकेर्षिंकर्म योका मैं तो बताते हुए कहते हैं यदि कोई वैक्ती अपने कर्मों के फल की इच्छा छोड़ कर संसार में रहते व आदार पर जो व्यक्ति अपनी इचाओं से मुक्त हो जाता है जिसने अपने मन और आत्मा पर पूरण नियंत्रेंड कर लिया है वैसंसार की बोतिक वस्त्वों के इच्छा नहीं रखता है ऐसा व्यक्ति केवल अपने सरीर की आवश्यक्ताव को पूरा करने के लिए कर्म करत जाता है जो व्यक्ति कर्म के मादम से हर जेगे बर्मा को देखता है वे बर्मा को ही प्राप्त करता है बर्मा में ही समर्पित हो जाता है उसके जीवन का उदेश्य कर्म और ग्यान सब बर्मा को ही समर्पित होते वैसंसार के बंदनों से मुक्त होकर बर्मा में लेन हो जात कुछ योगी अपनी साधना के रूप में देवताओं की पूझा करते हैं और उन्हें पर्शन करने के लिए करते हैं यह योग बोतिक जग्त के फल प्राप्त करने या आसिरवात पाने के लिए होता है इस प्रकार योगी अपने मन इंद्रियों और आत्मा को बर्मा में आत्म सयम और इंद्रिय नियंत्रन भी यक के ही रूप है कोई वेक्ति या तो अपनी इंद्रियों को नियंत्रित कर सकता है या इंद्रिय विशो से मुक्त रह सकता है और तात कुछ लोग सभी इंद्रियों जैसे देखने सुनने स्पर्श करने प्राण या जीवन सकती के सभी कारियों को नियंत्रित करते ताकि वे आध्यात्मिक मार्पर आगे बड़सके अन्य लोग सभी इंद्रियों के कारियों और प्रान कारियों को आतम सयम रूपी योग की अगनी में अर्पित करते जो ग्यान से परजवलित होती है जिससे व्यक्तिप निसारीरिक और मांसिक सक्तियों को आतम ग्यान और इस्वर की और के इंद्रित करता है कुछ लोग अपने दन का यग करते हैं, कुछ कटोर तपस्या का यग करते हैं, कुछ योग का ब्यास करते हैं, कुछ सास्त्रों का दन और ग्यान प्राप्ति को ही यग मानते हैं ये सभी योग यग करने वाले दड़ संखल और नेमों का पालन करने वाले होते हैं अर्तात यग या बलीदान कई परकार से किया जाता है कोई व्यक्ति पने धनकादान कर सकता है कटोर्त पस्या कर सकता है योगसाध ना कर सकता है ग्यान प्राप्ति के लिए सव अध्याई कर सकता है इन सभी यगों में से एक बात समान होती वे सभी दर्ड संकल्प जाते हैं यग आत्याग करने के बाद जो सेस बचता है उसे ग्रेंड करने से व्यक्ति को संतोस मिलता है जीसे यहां अमरित कहा गया है यह का अर्थ केवल अगनी में आहोती देना ही नहीं बलकि हर वैकारिय जुद्ध नीश्वर्थ बाव से किया जाता है जैसे प्रोपकार दियान ज्ञान का अधान परदान और सेवा हर्थात नीश वर्थ कर्म और त्यात के मादम से आत्मा की सुध्धी होती है। यदि हम केवल अपने लिए जीते हैं और धर्म और समाज के लिए कुछ नहीं करते तो हमारा जीवना दूरा रहता है। बिना यग या त्याद के व्यक्ति ना तो या स्वांती पा सकता है नहीं अगले जीवन में आगे सिरी केशन अरजुन को बोतिक साधनों और ग्यान का मैतों बताते वें समझाते हैं जीवन में बोतिक साधनों से बढ़कर ग्यान का मैतों है साही ज्यान से व्यक्ति सभी समस्याँ पर समादान भा सकता है सच्चे ज्ञान को प्राप्त करने का तरीका सिखाते वे अर्जुन को कहते हैं उस सत्य को तुम गुरू के पास जा कर जानो उनसे विनवर्ताक से परसन पूछो उनकी सेवा करो वे तुमें ज्ञान का उपदेश देंगे मर्ता घ्रतात कुरुए के सामने सर्ес से पहले अपने एंकार को त्यागो, पूरन नमर्ता और समर्पं के साथ जाते ओ, तो तुम् sätyah जन प्रоляपक्त होगा, सत्य जन प्रापक करने के लिए सही मेरदर्जन और सही दृष्ट्री कोन होना चाहिए, ग्यान प्राप्त के लिए में गुरू के परति समर्पित, सेवा और विनमर्ता का बाव करके ही सीखने के जिग्यासा रखनी चाहिए सच्चे ग्यान से ने केवल मौ या बावन का आन्त होता है बलकि व्यक्ति को यह अनुबह होता है कि सभी प्राणी एक ही आत्मा के अंग है जो परमात्मा से जुड़े हुए है जब यह ज्यान प्राप्त हो जाता है तो व्यक्ति को सब में एक ही आत्मा और इस्वर का अनुबह होता है जिससे उनकी दिरश्टी व्यापक और दिव्य हो जाती है ज्यान का मैतो बताते वे पगवान सीरी केशन अरजुन को कहते हैं ज्यान का मैतो इतना महान है कि वे सभी करमों के प्रिणामों को समाप्त कर देता है ज्यान की प्राप्ति से व्यक्ति ने केवल अपने पापों से मुख्त हो सकता है बल्कि अपने समस्त कर्मों के बंदन से भी मूख्त हो जाता है। इस संसार में ज्ञान के समान सुध करने वाला और कुछ भी नहीं है जो व्यक्ति योग के द्वारा सिध हो चुका है। वैस्वेम समय के साथ इस ज्ञान को अपने वितर प्राप्त कर चुका है। आगे बगवान स्री केशन संदे और विश्वास की कमी के प्रिणामों के बारे में बता रहे हैं। जिन लोगों के पास ज्ञान नहीं हैं, जिनके अंदर सरदाय विश्वास की कमी हैं, वे संदे में जीते हैं। संधे सब्एभराती और विखास में बादा डालता है संधे से गिरा व्यक्ति शाहिं निर्णे लेक्ति संधे और अभ्यानता व्यक्ति को विनास की तरफ ले जाते हैं इसलिए है अर्जुन अग्यान से उत्पन जो संसे तुमारे अर्दे में स्थीत है उसे आत्म ग्यान की तलवार से काट डालो और योग में स्थीरोजा उठो हरतात यगपा ज्ञान से उत्पन जो सक तुमारे अर्दय में है उसे आत्म ज्ञान की तलवार से काट कर समाप्त करो ज़िक तुमारा संसे दूर हो जाएगा तब तुम योग में स्थीर हो कर अपने कर्मों को सही ड़ंसे कर पाओगे हाथे उठो और अपने कर्तवे का पालन करो इसी के साथ हमारा द्याय चार समाप्त होता है हमारे साथ गीता ग्यान की खोज में जुड़े रहने के लिए धन्यवत रादे रादे